नमस्कार, न्यूज एट एट में आपका स्वागत है, मैं हूँ अदिती राजपूत ने ये आरोप लगाया है कि अस्पताल में मेडिकल स्टाफ और सुविधाओं की कमी के चलते ये मौते हुई है हमारे साथ हमारे सही होंगी पूजा भारदवाच मुंबई सिफ ओन लाइन पर जुड़ गई है उस पर पूरी तरह से सफाई सामने नहीं आई लेकिन आप देखें महराश्य का नांदिर दिला और डीन की जो बाइट है जो उन्होंने बात कही है मीडिया से वहाँ पर वो बाते वैसे सवाल उठाए है जिस पर महराश्य सरकार को जवाब देना होगा क्योंकि उनका कहना है कि 80 किलोमेटर के आसपास आप देखें वो इलाका जहाँ यह अस्पताल है वहाँ पर दूसरा ऐसा कोई अस्पताल नहीं है इसलिए जितने भी क्रिटिकल मरीज हैं गंभीर मरीज हैं वो इनके यहाँ पर भरती है जो शमता है उसे कहीं ज्यादा भरती है 500 कि अगर शमता है यहाँ पर बैठी तो समझें आपकी 1200 के आसपास मरीज यहाँ पर भरती हैं विपक्ष इस पर सवाल भी उठा रहा है तो 24 गंटे में 24 मौते हैं हुई है डीन की और से जानकारी यह मिल रही है कि इसमें अलग-अलग तरहे की बीमारियां और खास और से सबसे ज़ादा जो साब के काटने की वज़े से जो मरीज यहाँ पर भरती हुए है उनकी संख्या ज़ादा है सबसे ज़ादा दुखत बात यह है कि 12 नवजात बच्चे हैं इसमें जो कुल 24 मौते हुई है उनमें 12 नवजात बच्चे हैं 6 लड़कियां हैं और 6 लड़के हैं जिनकी मौत हुई है उस पर आप देखे विपक्ष तुरंत हमलावर है अशोब चवहान कॉंग्रिस के नेता महराश्यक्पूर के मुख्यं मंतरी यहाँ पर उन्हों ने दौरा किया इस अस्पताल का और वहां उन्होंने बात कही है कि तरह से जो कमिया हैं इस अस्पताल में उन्होंने गिनाई है सुप्रिया सूले ने कुछ देर पहले प्रेस कॉंफेंस की उन्होंने भी सरकार को घेरा लेकिन मुख्य तौर पर अगर आप इस सरकार इस अधिकारी की ही बाइट को आप समझें जो उन्होंने मीडिया से कहा कि आसपास अस्पताल नहुने की वज़े से शम्ता से कहीं ज्या असपास से दवाईयां खरीद का लोकली जो प्रवाइड हो रही है उनको दी जा रही है लेकिन 24 गंटे में 24 मौते हो चुकी हैं जिसमें 12 नवजाद बच्चे हैं 12 बड़े हैं और वहाँ पर प्रोटेस्ट भी शुरू हो चुका है एक तरह से जो तमाम रिजन हैं वहाँ पहुंचने शुरू हो गए हैं और जो सियासी दोरे हैं वो भी शुरू हो गए हैं तो सरकार की तरफ से अभी आप देखें एक नाशिंदे मुखे मंतरी उन्होंने मीडिया से कहा कि उन्हें जादा इस बारे में जानकारी नहीं है लेकिन कारवाई होगी तो एक तरह से एक के बाद एक जो स्वास्त की विवस्ता है महराश्रों में वो चर्मराती हुई दिख रही है ठाने में हाली में अठारा मौतों के बाद ये बड़ा जटका चौबिस मौतों का नांदेर से यह दो बहुत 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 शुक्रिया पूजास तमाम जानकारे के लिए तो नां की कमी के भी आरोप यहां पर लग रहे हैं आगे बढ़ रहे हैं बिहार की बात करते हैं जापर जातेकत गरना की रिपोर्ट आज जारी हो गई है राज्य की तेरा करोड की आबादी में 63 फीसदी लोग पिछड़ी जाती हों के हैं जबकि अनुसुचित जाती के करीब 20 फी कि बिहार की जातिकत जनगन्या की रिपोर्ट एक बड़ी राजनिति खलचल का इसारा है इस रिपोर्ट की मुताविक बिहार की 13 करोर की आबादी में राजी में पिछरे अती पिछरे और अनसुचित जाती के लोग 84 फीसदी से उपर हैं जबकि अनारिक्षत या अग्रा वर्ग 16 फीजदी से कुछ कम है पिछरे 27 फीजदी हैं अती पिछरे 36 फीजदी हैं दलित 19.65 फीजदी हैं जनगन्या में अलग अलग वर्गों में बटे मुसल्मान कुल 17.7 फीजदी हैं और राजी में राजनितिक तोर पर सबसे मजबूत माने जाने वाले यादव 14.26 फी साफे इस रिपोर्ट के बाद दूसरे राजियों में भी जाती गत गन्ना की मांग शुरू हो सकती है और राजनितिक एजंडा बदल सकता है इस नए मंडल बनाम कमंडल की धमक वालियर में प्रधान मंतरी की रैली में भी दिखी जहां उन्होंने विपक्च पर जाती की राजनिती करने का आरोप लगाय उनके पास भी मोका था वो नहीं कर पाए वो तब भी जात पात के नाम पर समाज को बाढ़ते दे आज भी वही पाप कर रहे है नब्वे के दसक में मंडल के बाद सोसल इंजिनरिंग के जरिये कमंडल को बढ़ा करने वाली बीजेपी फिलहाल सतर्क है फिलहाल ओवी सी राजनिती में उसकी अच्छी पैट है और वो पहले रिपोर्ट का अध्यन करने की बात कर रही है जबकि सामाजिक नहीं से जुरी अध्यम से उन्होंने किया है यह पूरे अध्यन के बाद भारतिय जन्ता पाटी अपना पक्ष रखेंगे साइंटिफिक जो डेटा जो है आतिक समाजिक नहाई की जो लड़ाई लगतार हम लोगों ने जो लड़ी है और चुडाओं में भी यह हमेशा से हम लोगों का एहम मुद्दा रहा है बेडोजगारी और जातिय जन्गन्ना को ले करके है प्यार में जातिकत गन्ना के और ढूरत जा सकते हैं अभी जो धर्म के आधार पर बहुत संख्यक अल्ब्संख्यक राजनिती हैं वो आने वाले दिनों में अगरे पिछ़़ों में बदल सकती है यह वह संभावना है जिससे बीजेपी बचना चाहेगी लेकिर आने वाले राजनिती की कार्ट दरसल सामाजिक न्याय की राजनिती ही है पट्टा से कैवर्णमेन हभीब अली के साथ मनीश कुमार एंडी टीवी इंडिया के लिए एक और बड़ी खबर आज दिल्ली से आई आई एस आईस मोड्यूल का भांडा फोड हुआ और एक बड़ी साज़िश को नाकाम करने की बात कही गई है एन आई एक की ओर से मोस्ट वांटेड घोशित शानवास को गिरफतार किया गया है दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने भी यहां पर गिरफतार किया है शानवास को जैदपुर से अर्शत को मुरादाबाद से रिजवान अश्रफ को लखनों से गिरफतार किया गया है तीनों को साथ दिनों की पुलिस कस्टेडी पर भेजा गया है विदेश पे बैठे हैंडलर्स के इशारे पर ये बड़े हमल है और ब्रेक के बाद आपको दिखाएंगे चिकेट सामे किसको मुला इस साल का नोबेल पुरुसकार ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है फिजियोलोजी और मेडिसिन के शेत्र में 2023 का नोबेल पुरुसकार दो वेज्ञानिकों को दिया गया है कैटलिन कैरिको और ड्रियू विजमैन को नुकलियोसाइट बेस संशुधरों से सम्मंदित खोच के लिए ये सम्मान मिला है इस खोच की वज़ा से COVID-19 के खिलाफ प्रभावी RNA वैक्सीन का विकास हो पाया मूल रूप से हंगरी निवासी कैटलिन कैरिको एक मशूर हंगेरियन अमेरिकी बाइयो कैमिस्ट है और वहीं ड्रियू विजमैन जो है अतुर शाह नक्षिक बीते 15 सालों से हर गांधी जैन्ती के मौके पर गांधी जी को लेकर अलग-अलग धीम पर आधारत प्रदशनी का आयोजन करते हैं और इस साल उन्होंने गांधी जी के उपर देश भर के पोस्चल ओफिस द्वारा जारी की गई डाक टिकेट और कैंसेलेशन कवर की परदशनी लगाई है जिसमें बाफू के अलग-अलग अंदास जो है वो देखने को मिल रहे है न्यूस आट एट में इतना है नमस्कार